सभी किसान साथियों को हमारा नमस्कार। किसान भाइयों, आप सभी का आज फिर से एक नई वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है। किसान भाइयों, जैसे कि मैं आज आ पहुंचा हूं जय किसान एग्रो सेल्स कंपनी में, जो कि ये अयोध्या में पड़ती है। किसान भाइयों, अयोध्या में पड़ता है मिल्कीपुर, वहां पे पड़ता है। किसान भाइयों, आज मैं आपको एक नई वीडियो दे, देने वाला हूं जो कि बहुत गजब का थ्रेसर है। किसान भाइयों, मल्टी क्रॉप मतलब किसी भी प्रकार की जो फसलें हैं इससे आप कर सकते हैं, इसे दा सकते हैं, इसे भूसा निकाल सकते हैं किसान भाइयों। और जय गुरुदेव का है जो कि काफ़ी ब्रांड ब्रांडेड है किसान भाइयों। और हमारे साथ कंपनी के ऑनर जय किसान सर जो हैं, इनसे बातें करेंगे और इस थ्रेसर के बारे में संपूर्ण जानकारी लेंगे। तो किसान भाइयों, वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है, वीडियो में आप लास्ट तक बने रहिएगा। तो नमस्कार सर, सामने से जो हमारे व्यूअर्स हमको और आपको देख रहे हैं उनको एक अपना छोटा सा परिचय दीजिए।
नमस्कार किसान भाइयों, मेरा नाम जितेंद्र दुबे है और मेरा फर्म का नाम जय किसान एग्रो सेल्स है जो कि इनायत नगर मिल्कीपुर में है।
जी। जी। जी।
और मेरा मोबाइल नंबर है चौरानबे तिरपन छत्तीस छप्पन अट्ठावन और एक दूसरा नंबर है छियानवे सत्तर अड़तालीस उनतीस डबल जीरो, जिससे किसान भाई संपर्क करके मेरे पास आ सकते हैं या कुछ जानकारी चाहिए तो कर सकते हैं।
जी। जी सर, अब हम बात करना चाहेंगे, इतनी बड़ी मशीन है और पीछे भी आपने वीडियो दिया था, हमारे किसान भाइयों ने बहुत अच्छा प्यार दिया और वीडियो काफ़ी लोगों ने देखा भी।
जी।
तो इस मशीन के बारे में आज हम फिर से आज आ पहुंचे हैं, आज का इसमें क्या नया है और सबसे पहले इस जय गुरुदेव थ्रेसर के बारे में कुछ हमारे किसान भाइयों को जानकारी दीजिए।
ये थ्रेसर ऐसा है कि इसमें कोई कंप्लेंट नहीं है। पहला नंबर तो किसान लेने से पहले ये सोच ले कि कोई कंप्लेंट है ही नहीं है।
जी। जी।
आप थ्रेसर ले लिए तो ये नहीं है बाद में कुछ इसमें लगाना है, क्योंकि हमारे पास थ्रेसर खड़े हुए हैं, दो तीन साल पहले के थ्रेसर हैं, जो भी किसान बहुत संतुष्ट हैं।
जी। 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 जी।
तो आप वीडियो में दिखा दीजिए फ़ोटो को।
जी। अच्छा, यहाँ पे मतलब सर्विस वगैरह भी पूरी करते हैं?
हाँ, हमारे यहाँ सर्विस होती है, जो कि तीन चार साल पाँच साल पहले से थ्रेसर चले हुए हैं, जो कि मरम्मत के लिए हमारे पास आते हैं और इसमें कोई कंप्लेंट नहीं है, बस ये छुरी घिस गई तो वही लगाने के लिए आए हैं।
जी। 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 अ, जी अ, सर, मैं एक चीज़ और देखना म, अ, पूछना चाहूँगा आपसे, क्या हमारे किसान भाइयों को इस पे सब्सिडी भी मिल सकती है या नहीं?
इस पर पचास परसेंट तक सब्सिडी मिल सकती है।
अप्रूव्ड है ये?
ये अप्रूव्ड है, गवर्नमेंट ऑफ ऑफ इंडिया से अप्रूव्ड है।
अच्छा।
इस पर पचास परसेंट सब्सिडी मिल जाएगी और जो अगर इंस्टीट्यूट में लगाएंगे तो उनको जो है अस्सी परसेंट सब्सिडी इस पर है।
जी जी जी।
हाँ जी।
यानी इस पे सब्सिडी भी किसान भाइयों आपको मिलेगी बेहतरीन तरीके से। और अब हम सर बात करते हैं इस थ्रेसर के बारे में। जैसे सर अब हम बात करना चाहेंगे, सबसे पहले बात कर लेते हैं फसलें। अभी जैसे धान का सीजन आने वाला है सर, फसलों के बारे में हम बात करेंगे। ये थ्रेसर जो है कौन कौन सी फसलें निकाल सकता है?
ये मुख्य रूप से तो धान के लिए बनाया गया था सर, जो मेन किसान की डिमांड है, जो कंपनी का मेन सोच है कि ये धान के लिए बनाया गया है, लेकिन निकालने के लिए तो इससे कई फसलें निकाली जा सकती हैं, जैसे हाँ मूंग हो गया, उड़द हो गया, सरसों हो गया या चना हो गया, ये सारी फसलें इससे आसानी से आप निकाल सकते हैं।
जी। ले जी। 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 जैसे सर हमें मूंग हो गया, उड़द हो गया। जी। जी अ, सर मेरा एक प्रश्न है, मान लीजिए मेरा किसान कोई है, गेहूं की खेती किया है, बारिश हो गई, उसे अब भूसा नहीं चाहिए, तो क्या ये दाना अलग कर सकता है?
हाँ, अगर उसको जो है गेहूं का फसल जो है भीग गया है, बस उसमें यह शर्त है कि पानी भीगा ना हो ज़्यादा, मतलब एक पानी ना गिरे फसल से, तो आप इससे आप गेहूं का भी निकाल सकते हो और बाद में भूसा भी बना सकते हो दूसरी मशीन से।
जी। हाँ। जी। जी। अच्छा, दूसरी मशीन से उसका बाद में सूखने के बाद जो है हाँ। भूसा भी बनाया जा सकता है। हाँ। सर अब हम इसकी क्वालिटी पे आ जाते हैं। सर जैसे पे मैं इसका, इसको तखत बोल सकते हैं हम अपने एरिए में, तो सर इसकी जो क्वालिटी है वो किस तरीके, आमतौर पे हम देखते हैं कि और भी जो कंपनियां देती हैं वो कुछ दिन चलाने के बाद उलझ जाता है या टूट जाता है, इसकी क्या क्वालिटी है सर?
हाँ जी, हाँ जी। नहीं नहीं, तखत अच्छी क्वालिटी का है। इसमें लोहा भी जो लगा हुआ है वो सेल का लोहा लगा हुआ है, और जो इसमें बेल्ट बेल्ट लगे हुए हैं, फेनर के फेनर, हाँ फेनर के बोल्ट बेल्ट लगे हुए हैं, और जो बैरिंग जो लगती है वो ए आर बी की ओरिजिनल बैरिंग, नई बैरिंग, हाँ नई बैरिंग लगती है।
जी। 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 अच्छा, जो बेल्ट ये लगी हुई हैं। जी। हम्म। अच्छा, बैरिंग वगैरह जो होती है इसकी ओरिजिनल कंपनी की लगी होती है। अच्छा सर, जैसे मैं आ, बात करना चाहूँगा, यहाँ पे डाला लगा हुआ है सर, ये अगर हम इसके बारे में बात करें, इसमें ब्लेटें जो होती हैं अंदर में, वो हम अपने किसान भाइयों को थोड़ा दिखाना चाहेंगे कैसी होती हैं, उसका दिखाने का थोड़ा सा आप ऊपर आ जाइए थोड़ा सा कोई, और थोड़ा सा दिखाइए हमारे किसान भाई, ऊपर आ जाइए, आ जाइए। तो किसान भाइयों, जैसा कि हम आपको ये दिखाना चाहेंगे फैक्ट चीज़ें जो हैं, तो यहाँ पे हम अपने कैमरामैन से रिक्वेस्ट करेंगे थोड़ा सा वहाँ पे फोकस करके दिखाएंगे, और इसको थोड़ा सा सर राउंड करके आप दिखाइए थोड़ा सा कि ये क्या घूम सकता है सर?
हाँ जी, घूम सकता है।
हाँ, तो किसान भाइयों जैसे अब इसमें देख सकते हैं ब्लेड जो लगी सर, इसकी ब्लेड की क्वालिटी क्या है ये थोड़ा हमारे किसान भाइयों को आप बताइए।
ब्लेड इसमें जो बोरन स्टील का ब्लेड लगा हुआ है, जो कि जल्दी से घिसाई नहीं होता, दो दो चार साल निकाल देता है ये।
जी। अच्छा, इसकी क्वालिटी जो है काफ़ी अच्छी है।
क्वालिटी बेस्ट रहती है।
अच्छा, जब हम फसलें इसमें लगाते हैं तो इसमें राउंडिंग करके जो है इसका जो पैरा होता है या जिसे हमें पुआल बोलते हैं, वो बाहर फेंक देता है और तो अनाज को जो है नीचे निकाल देता है।
हाँ जी, हाँ जी। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी।
जी। और सर अब आप नीचे आ जाइए थोड़ा सा। सर जैसे हम एक चीज़ और बात करें, आमतौर पे क्या होता है कि कुछ जगहों पे क्या है कि उसके साथ जब हम डांट इसमें डालते हैं मिट्टी भी जाती है, तो क्या अनाज के साथ मिट्टी भी चली जाती है या?
नहीं नहीं, मिट्टी के लिए बना हुआ है अलग से कॉलम।
अच्छा, मिट्टी के लिए यहाँ पे कालम इन्होंने बना के रखा है।
आपका फ्रेश धान आएगा नीचे, मिट्टी या जो ऊपर से बूढ़ जिसको हम कूड़ा कचरा बोल सकते हैं, वो इधर से निकल जाएगा बाहर, ठीक है।
जी। जी। अच्छा। जी।
और जो इसमें भूसा छोटा छोटा बचा रहता है ये उड़ा देगा बाहर को, ठीक है।
अच्छा।
और बिल्कुल फ्रेश धान नीचे गिरेगा।
जी। जी। अच्छा सर, ये मैं जो देख पा रहा हूँ ये किस चीज़ के लिए फ़ैन वगैरह टाइप का लगा है, इस, ये इसका क्या पर्पज होता है?
ये लगा हुआ है हवा के प्रेशर को कम ज़्यादा करने के लिए लगा हुआ है।
अच्छा, हवा के प्रेशर को जो है ये कम और ज़्यादा करता है।
हाँ जी।
जी। जैसे सर अब हम आगे ऐसे ही बढ़ते चलते हैं कि इसमें जो यहाँ पे ये पोर्शन आपने दिया है, सिस्टम जो आपने बनाया, यहाँ यहीं से धान निकलता है क्या इससे?
धान यहाँ से गिरेगा आपका, इसमें कुछ वो बड़े कूड़ा कटर बच जाएंगे जो इकट्ठा होने के बाद उसको निकाल के बाहर बहा दिया जाएगा।
जी। अच्छा, इससे जो है कूड़ा करकट जो है यहाँ से वो कर सकें। अच्छा सर, जैसे हम यहाँ पे स्टैंड वगैरह लगाना चाहें तो यहाँ भी स्टैंड का प्रोविजन दिया गया है।
हाँ, इसमें स्टैंड, चार स्टैंड दिए गए हैं, आगे दो पीछे दो आगे दिए गए हैं।
जी। जी। अच्छा जी, जैसे सर हम बात करना चाहेंगे इसके नीचे कुछ बेल्ट वगैरह का प्रोविजन दिया गया है, ये इसका क्या वर्क होता है और ये इसकी क्वालिटी क्या है बेल्ट वगैरह की?
बेल्ट तो फिनर फेनर कंपनी का बेल्ट लगा हुआ है, ये पंखे के लिए बेल्ट लगा है, इस पर ज़्यादा लोड नहीं होता है और पंखा चलता है इससे।
जी। अच्छा। जी। आ, सर हम इसी के साथ आगे बढ़ते हैं तो इसमें तीन तरीके का हम यहाँ पे ऑप्शन देख पा रहे हैं, इन तीनों का पर्पज क्या होता है? और सब में मैं देख पा रहा हूँ इसमें बड़ी तरीके की वो लगी हुई है, इसमें थोड़ा छोटी लगी हुई है, इसमें भी छोटी है, इसका क्या पर्पज होता है सर?
देखो, एक तो मेन होता है इससे पुआल निकलेगा, धान का, हाँ धान का जो डांट होगा वो निकलेगा।
अच्छा, यहाँ से पुआल निकलता है सर। काफ़ी सर मोटा लगा दिया है पूरा, एक अच्छी क्वालिटी का आपने लोहा।
भाई मज, मजबूती रहेगी तभी तो किसान पसंद करेगा, और मजबूती के कारण ही आदमी आता है, किसान आता है।
जी जी जी।
ये जो पंखे लगे हुए हैं ये फिल्टर हैं, ये मेरे पास ये तीन तीन फिल्टर लगे हुए हैं और एक फ़िल्टर उधर लगा हुआ है।
अच्छा जी। अच्छा
इससे क्या होता है, धान को बिल्कुल साफ़ करने के लिए फ़िल्टर लगे हुए हैं।
अच्छा, गर्दा वगैरह जो होती है यहीं से बाहर कर देता।
हाँ, यहाँ से बिल्कुल बाहर निकलेगा, फ्रेश धान आपका नीचे निकलेगा,
अच्छा, फ्रेश करके धान को जो है नीचे निकाल देता है।
बाहर निकलेगा।
सर मैं एक चीज़ और बात करना चाहूँगा, टायर की क्वालिटी। आमतौर पे हमारे किसान भाइयों को देखने को मिलता है कि और कंपनियां जो होती हैं जो टायर प्रोवाइड करती हैं, कुछ दिन बाद पंचर होने की, बहुत ज़्यादा पंचर होने लगता है, या टायर फट जाता है या ट्यूब फट जाती है, बहुत समस्याएं आती हैं। ये टायर की क्या क्वालिटी दी है आपने इसमें?
ये टायर बेस्ट क्वालिटी का टायर है, ये छः छः उन्नीस का टायर है।
जी, इसकी जो क्वालिटी। अच्छा
हाँ, क्वालिटी ठीक है, कंपनी गारंटी भी लेती है टायर की।
अच्छा, कंपनी जो है टायर की भी गारंटी लेती है। जी, जैसे सर मैं देख पा रहा हूँ ये इसका क्या प्रोविजन दिया गया है, ये थोड़ा सा हमारे किसान भाई।
ये जब हम कभी जो है इसको छुरी कनेक्ट बोल्ट टाइट करने के लिए खोलते हैं तो ये पूरा उठा देते हैं।
जी। अच्छा, ये पूरा जो है उठा के बाहर आ जाता है।
हाँ, ये टापा उठाने के लिए लगा हुआ स्टैंड लगा हुआ है, ये टापा इसी पे रुक जाता है।
अच्छा जी। आ, सर मैं एक चीज़ और बात करना चाहूँगा, आपने थ्रेसर के बारे में तो जानकारी दी, इतना हैवी थ्रेसर है ये, कितने एचपी के ट्रैक्टर इस मशीन को ऑपरेट कर लेगा सर?
अब इसको चलाने के लिए तो आप 40 हार्स पावर पैंतीस हार्स पावर ट्रैक्टर से चला सकते हैं, लेकिन बहुत अच्छा काम करना है तो कम से कम पैंतालीस हार्स पावर पचास हार्स पावर ट्रैक्टर रहे तो उस पर काम जो है अच्छा होता है।
जी जी। अगर मैं इसकी कैपेसिटी की बात करूं तो घंटे में कितना आ,
घंटे में इसकी कैपेसिटी एक एकड़ धान निकालने की है।
एक एकड़ धान निकालने की है सर,
हाँ जी, हाँ जी, एक एकड़ का धान जो है ये क्लीन कर देगा बिल्कुल।
क्लीन कर देता है। अच्छा सर, जैसे अब हमारी आ, हमारा कोई किसान है, खरीदना चाहता है, मंगवाना चाहता है, मशीन भी काफ़ी अच्छी है, सब्सिडी, ये सब्सिडी के लिए जैसे आपने बताया अप्रूव्ड है सब्सिडी, तो क्या सब्सिडी के लिए आप पेपर वगैरह भी प्रोवाइड करना पड़ता होगा सर?
नहीं, ये तो ऑनलाइन टोकन निकलना पड़ता है गवर्नमेंट के यहाँ से।
अच्छा, कंपनी जो है सर्टिफाइड है, कंपनी जो है सर्टिफाइड है, इसका नाम जो है कंपनी का देना पड़ता होगा, उसके हिसाब से हो जाता है अप्रूव्ड।
हाँ, कंपनी सर्टिफाइड है। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी।
जी आ, सर इसकी और कोई खासियत आप बताना चाहेंगे?
नहीं, वही बेस्ट क्वालिटी का थ्रेसर है और किसान ले, मैं इसको दस साल से बेच रहा हूँ, इसमें कोई कंप्लेंट नहीं है।
जी जी। इसमें कोई कंप्लेंट नहीं है। तो सर अब सबसे पहले अब हमारे किसान भाई इतनी देर से वीडियो देख रहे हैं, वो खरीदना चाहते हैं सर, तो खरीदने का क्या प्रोसेस है, कैसे इस मशीन को जो है अपने घर पे मंगवा सकते हैं या आके ले सकते हैं, क्या सिस्टम है सर आपका?
भाई आपके माध्यम से ऑनलाइन भी मंगवा सकते हैं थ्रेसर, और जो ऑनलाइन मंगवाएगा मैं उसके यहाँ डिलीवरी पहुँचा दूँगा, बस उसका जो खर्चा होगा उसको देना पड़ेगा।
जी। अच्छा अच्छा, डिलीवरी चार्ज उसको अलग से देना पड़ेगा और बुकिंग भी करवाना होगा।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ, बुकिंग करवाना पड़ेगा।
बुकिंग करवाने के लिए दस पाँच हज़ार एडवांस भी डालना पड़ता होगा।
ये हाँ, थ्रेसर भिजवा देंगे उसके यहाँ।
अच्छा, उसके घर पे जो है आप थ्रेसर डिलीवर कर देंगे। सर एक चीज़ और हम जानना चाहेंगे, आप थ्रेसर बेच रहे हैं और अपना जो ये पूरा बना रखा है वेयर हाउस, यहाँ पे रोटा बेटर वगैरह भी रिपेयर होता है, तो क्या थ्रेसर भी रिपेयर, जैसे आपने दिखाया कि हाँ रिपेयरिंग के लिए आता है, तो रिपेयर यहाँ आसानी से हो जाता है या नहीं?
हाँ जी, हाँ जी, हाँ, हमारे यहाँ वर्कर लगे हुए हैं और अच्छे अच्छे मिस्त्री हैं जो कि थ्रेसर की जो है मरम्मत करते हैं।
जी सर एक चीज़ और हम बात करना चाहेंगे इस मशीन की, हमारे किसान भाइयों को आप क्या वारंटी और गारंटी प्रोवाइड करते हैं?
ये एक सीज़न की गारंटी होती है मशीन की। एक सीज़न, हाँ, एक सीज़न मशीन में कोई दिक्कत होती है, टूट फूट होती है, उसकी गारंटी रहती है।
गारंटी होती है सर आपकी? जी, मान लीजिए उसके बाद भी कभी समस्या आती है तो आपके कर्मचारी, आप स्वयं जो है हमारे किसानों के साथ हमेशा लगे रहते हैं।
हाँ बिल्कुल, हमारे यहाँ गोरखपुर, बस्ती, गोंडा, यहाँ से थ्रेसर बन के जाते हैं।
अच्छा, मतलब हमारे
हाँ जी, हाँ जी। अपने ज़िले की बातें छोड़ो आप, सुल्तानपुर, फैज़ाबाद, बाराबंकी, मतलब यहाँ से लगभग सौ सौ किलोमीटर दूर से किसान दो डेढ़ डेढ़ सौ किलोमीटर से आते हैं और सही करा
आके जो है इस मशीन को खरीदते हैं और लेके जाते हैं।
मरम्मत भी कराते हैं।
जी, आमतौर पे सर एक चीज़ हमारा एक क्वेश्चन रहेगा, हमारे किसान भाई लेके जाते हैं मशीन को, थोड़ा बहुत कभी-कभी क्या होता है कुछ नए किसान भी आ जाते हैं लेने के जिनके पास नहीं होता है, तो क्या इसको बेसिक चीज़ें क्या ध्यान ध्यान रखनी चाहिए इसको चलाने से पहले?
हाँ जी भाई, इसको चलाने से पहले एक तो बेल्ट लगा हुआ है, बेल्ट अगर लूज है तो उसे टाइट कर लेना है, और नट बोल्ट जो थ्रेसर के हैं वो टाइट रहेंगे, तेल ग्रीस करना है।
जी ठीक है सर। जी जी
अब इस ये काम जो है किसान का होता है। एक बार तो मैं चेक करा के दे दूँगा।
जी, एक बार आप चेक करवा के दे देते हैं, उसके बाद हमारे किसान भाइयों को जो है इसको चेक करते रहना है टाइम टाइम पे। और यहाँ से जो है पूरा जो इसका वो होता है सापट, क्या बोलते हैं सर उस पीटीओ?
हाँ, इसे पीटीओ से हाँ, पीटीओ साफ्ट, पीटीओ साफ्ट इसी के साथ मिल जाएगा आपको।
अच्छा, पीटीओ सॉफ्ट जो होता, अच्छा इसके साथ पीटीओ सॉफ्ट भी प्रोवाइड करते हैं सर।
हाँ जी, हाँ जी, इसके साथ में रहेगा।
जी, मतलब ये किसान भाइयों इतनी अच्छी क्वालिटी है, और अगर लोहे की क्वालिटी की मैं बात करूं तो काफ़ी ठोस लोहा है और काफ़ी अच्छा है, क्वालिटी बहुत अच्छी है। और सर अब एक चीज़ और बताइए कि इसे मंगवाने के लिए इसे इसका थोड़ा सा एड्रेस बताइए वेयर हाउस का, ये कहाँ पे पड़ता है सर थोड़ा सा?
ये मिल्कीपुर तहसील है अयोध्या ज़िले में, यहीं पे आना पड़ेगा आपको।
जी जी, अच्छा यहीं पे आना पड़ेगा। तो सर आपने इस मशीन की बहुत अच्छी जानकारी दी, लेकिन अब हमारे किसान भाई जो मंगवाना चाहते हैं इसके रेट के बारे में थोड़ा सा जानकारी दीजिए।
रेट तो पिछले साल का रेट तो कम है, लेकिन इस बार लोहे का लोहे का रेट बढ़ने के कारण जो है मशीन का रेट बढ़ गया है।
जी जी,
तो रेट इस समय जो रेट इस साल का है वो दो लाख पंद्रह हज़ार रेट है।
अच्छा दो लाख पंद्रह हजार रुपए है, लेकिन अगर हमारा कोई किसान बाहर का लेना चाहता है तो डिलीवरी प्लस पड़ेगी।
हाँ, ये नहीं, बाहर का अगर लेना चाहता है और आपके माध्यम से लेगा तो उसको हम दस हज़ार के डिस्काउंट देंगे।
अच्छा दस हजार रुपए का डिस्काउंट भी है।
हाँ जी, हाँ जी।
किसान भी अगर मेरे माध्यम से कोई लेता है, चैनल का स्क्रीनशॉट भैया के नंबर पे भेजता है, व्हाट्सएप पे भेजता है, तो आपको दस हजार रुपए का ये इस पे डिस्काउंट मिलेगा।
ये दो लाख पंद्रह हज़ार की है, दो लाख पंद्रह हज़ार की है, ये आपको दो लाख पाँच हज़ार मिल जाएगी।
अच्छा दो लाख पंद्रह हजार की है ये। जी, अच्छा दो लाख पांच हजार की मिलेगी, यानी दस हजार रुपए का हमारे किसान भाइयों को आप ऑफर दे रहे हैं जो हमारे माध्यम से लेता है।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी।
जी, तो किसान भाइयों इतनी अच्छी कंपनी है, इतना अच्छा ऑफर आपको मिल रहा है, तो देरी किस बात की, इसको आप मंगवाइए। और मैं एक चीज़ और कहना चाहूँगा, अगर आपका काम सही से चल गया तो दो सीजन में किसान भाइयों, दो सीजन तो दूर की बात, एक सीजन में भी आप पैसा इसका छोड़ सकते हैं। ये मशीन आपका पैसा छोड़ देगी किसान भाइयों। और किसान भाइयों मशीन अच्छी है, कंपनी के जो सर हैं वो भी काफ़ी अच्छे हैं, और जो यहाँ का वेयर हाउस का पूरा स्टाफ है, कभी किसी प्रकार की समस्या, एनी प्रकार की समस्या है किसान भाइयों, तो आप एनी टाइम कॉल करके सर से संपर्क कर सकते हैं। जिस नंबर जो है सर का डिस्प्ले पे शो हो रहा है, वहाँ पे आप कॉल कर सकते हैं। और किसान भाइयों, जैसे मैंने कहा, मशीन आपको वहाँ से खरीदनी है जहाँ पे आपको सर्विस मिल सके, क्वालिटी मिल सके, गारंटी मिल सके, सब्सिडी मिल सके, इतनी सारी चीज़ें हैं किसान भाइयों। तो किसान भाइयों, आप मशीन खरीदिए। अगर वीडियो अच्छा लग रहा है तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, किसी ज़रूरतमंद किसान तक पहुंचाइए। तो किसान भाइयों, मिलूंगा फिर से एक नई और अच्छी वीडियो लेकर, तब तक के लिए नमस्कार और धन्यवाद।